आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Domain Authority और Page Authority की, या फिर मैं कहूँ PA और डीए की। तो ये होते क्या हैं पहले तो ये समझेंगे, उसी के साथ ही क्या PA और डीए SEO के लिए इंपॉर्टेंट है ये भी हम बात करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही डिस्प्यूटेड टॉपिक है। और उसी के साथ आप किसी वेबसाइट की PA DA किस तरह से चेक कर सकते हैं ये भी हम जानेंगे इसी वीडियो में। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So आज बात करेंगे हम Domain Authority और Page Authority की, ठीक है। एक काम करते हैं, डोमेन और पेज को अलग करते हैं, एक बार अथॉरिटी की बात करते हैं कि किसी वेबसाइट की या किसी वेब पेज की अथॉरिटी आखिर होती क्या है। तो जैसे आपको स्कूल में मार्क्स दिए जाते थे कि इंग्लिश में आपके जैसे हंड्रेड में से एट्टी मार्क्स आते हैं तो इंग्लिश में मतलब आप ठीक हैं। अगर आपके इंग्लिश में मान लीजिए सिक्सटी मार्क्स आते हैं तो आप एवरेज हैं। अगर आपके इंग्लिश में मान लीजिए अगर फोर्टी मार्क्स आते हैं तो आप बहुत ही बिलो एवरेज हैं। और अगर आपके इतने से कम आ जाते हैं, लाइक थर्टी फाइव से कम आ जाते हैं तो आप फेल हो जाते हैं। तो वैसे ही वेबसाइट्स को एक मार्क्स दिए गए हैं, जैसे हंड्रेड में से मैंने एक वेबसाइट को मार्क्स दे दिए कि इस वेबसाइट की जो परफॉर्मेंस वाइज अगर मैं बात करूं तो इस वेबसाइट की जो अथॉरिटी है, या फिर मैं कहूँ ये वेबसाइट जो है ये हंड्रेड में से इतनी वैल्यू रखती है। जैसे अगर मैंने नाइन्टी बोल दी कि किसी वेबसाइट की जो Domain Authority है वो नाइन्टी है, तो मतलब सौ में से नाइन्टी मार्क्स मैं इस वेबसाइट को देती हूँ कि इतनी वैल्यू ये वेबसाइट क्रिएट करती है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में हमने समझा। अब Domain Authority मतलब कंप्लीट डोमेन की, या फिर मैं बहुत ही सिंपली बोलूं तो उस कंप्लीट वेबसाइट की जो अथॉरिटी होती है उसे हम कहते हैं Domain Authority. और Page Authority मतलब एक सिंगल पेज की, क्योंकि देखिए हमारे पास होम पेज भी होता है वेबसाइट पर, उसके अलावा हमारे कैटेगरी पेजेस होते हैं, अबाउट अस पेज होता है। तो अगर मैं कंपेयर करूं होम पेज को और अबाउट अस पेज को, दोनों अलग-अलग वैल्यू रखते हैं, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि अबाउट अस पेज पे पहले तो कोई भी और मेरे इंटरनल लिंक्स एक्सटर्नल लिंक्स बहुत ही कम होंगे। होम पेज जो होगा उसमें मेरे सारे वेबसाइट के लिंक्स मिल जाएंगे और ज्यादा जो अराइवल्स होंगे वो होम पेज पर होंगे। तो कंपेरेटिवली मतलब कॉमन अंडरस्टैंडिंग है कि हमारा जो अबाउट अस पेज है और जो होम पेज है उन दोनों की अथॉरिटी अलग-अलग होगी। तो एक पर्टिकुलर पेज की अथॉरिटी को हम बोलते हैं Page Authority, वेरी सिंपल। अब सवाल आता है कि क्या Domain Authority और Page Authority मैटर करती है SEO के लिए, या फिर मैं और भी सिंपल इस बात को रखूं कि अगर आपकी वेबसाइट की Domain Authority, आपकी Page Authority अच्छी है तो क्या इससे आपकी रैंक बढ़ेगी सर्च इंजन रिजल्ट्स पेज पर? तो देखिए इसका जवाब है ऐसा कोई रिलेशन नहीं है। SEO के लिए अगर मैं बात करूं कि अगर आप किसी वेबसाइट की Domain Authority मैं कहती हूं हंड्रेड में से हंड्रेड कर देते हैं और आप उम्मीद करते हैं, आप बोलते हैं कि इसकी Domain Authority हंड्रेड हो चुकी है या फिर इसकी बहुत अच्छी है Domain Authority या Page Authority, अब तो ये वेबसाइट पक्का रैंक कर जाएगी। देखिए इस बात की कोई भी गारंटी नहीं है।
ऐसा क्यों है? तो देखिए गूगल ने कभी भी नहीं बोला है कि Page Authority या Domain Authority ये हमारे लिए मैटर करती है, राइट। बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि एक वेबसाइट को रैंक करवाने में हेल्प करते हैं, उनमें से domain authority, page authority Google ने बिल्कुल साफ-साफ मना किया हुआ है। तो फिर जब गूगल ने मना किया है तो ये वर्ड आखिर आए कहाँ से, Domain Authority, Page Authority, ये किसने जनरेट किए? तो देखिए सबसे पहले जो जिस चीज को जनरेट किया था वो किया था मॉज डॉट कॉम ने। मॉज डॉट कॉम आपने बहुत बार इसका नाम सुना होगा, कई टूल्स भी हम इस वेबसाइट से यूज करते हैं। ये एक वेबसाइट है जो मोस्टली, अ, डील करती है SEO related facts and rules बनाने में। तो इन्होंने एक टर्म निकाली कि जो अच्छी अच्छी वेबसाइट्स थी कि उनको कैसे स्टैंडर्डाइज करें कि ये वेबसाइट की वैल्यू अच्छी है, ये वेबसाइट कम वैल्यू की है, ये वेबसाइट बिल्कुल नेग्लिजिबल वैल्यू है इसकी। तो उन्होंने एक यूनिट डिस्कवर कर दी, यूँ कह दीजिए जैसे हम पानी को नापते हैं लीटर में, किसी चीज की हाइट नापते हैं हम इंचेस में, फीट में, मीटर में, वैसे ही उन्होंने बोला कि एक पेज की अथॉरिटी हम चेक करेंगे या फिर एक पेज की वैल्यू हम चेक करेंगे in terms of page authority, या फिर एक वेबसाइट की चेक करेंगे in terms of domain authority. So ये मॉज डॉट कॉम ने डिस्कवर किया है, ना कि गूगल ने। तो एक कोई भी प्राइवेट कंपनी बोलती है कि ये वेबसाइट अच्छी है, ये वेबसाइट बुरी है, क्या इससे गूगल को फर्क पड़ता है? नहीं पड़ता है, ठीक है। अब सवाल आता है कि तो फिर हम इस Domain Authority, Page Authority के बारे में बात क्यों कर रहे हैं और ये बात हमने पहले क्यों नहीं की, यानी जब SEO का कोर्स शुरू हुआ था तब हमने ये बात क्यों नहीं की? क्योंकि देखिए इसका रिलेशन जो है Domain Authority और Page Authority का, ये है हमारे बैकलिंक से या फिर मैं कहूँ ऑफ पेज SEO से। अब यहाँ पर जो हमारी ये मॉज डॉट कॉम है ये आखिर कैलकुलेट करती कैसे है Domain Authority, तो इसमें इस सवाल का आंसर छुपा हुआ है कि वैसे तो वो कहते हैं कि ऐसा कोई भी एक फैक्टर नहीं है जिसे हम कंसिडर करते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिससे हम ये डिसाइड करते हैं कि ये जो वेबसाइट है इसकी अथॉरिटी ये होगी, इस पेज की अथॉरिटी ये होगी। बट मेनली वो जिस फैक्टर को कंसिडर करते हैं उसका नाम है number of backlinks, right. So एक वेबसाइट पर कितने और कितने क्वालिटी बैकलिंक्स बने हुए हैं, ये एक मेजर होता है उनका, जिसके अकॉर्डिंग वो चेक करते हैं कि एक डोमेन की अथॉरिटी कितनी होगी, एक पेज की अथॉरिटी कितनी होगी, यानी वो मार्क्स देते हैं डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स को। अगर मैं 2019 से पहले की बात करूँ तो इनका जो ओनली फोकस था वो था सिर्फ नंबर ऑफ बैकलिंक्स पर, लेकिन 2019 के बाद में इन, इन्हें जब पता चला कि इतनी ज्यादा लिंक स्पैमिंग हो रही है, लोग अपनी Domain Authority बढ़ाने के लिए, लोग अपनी Page Authority बनाने के लिए हजारों बैकलिंक्स जो हैं क्रिएट कर रहे हैं एक मंथ में, तो उन्होंने फिर इस चीज में एक स्टेटमेंट दिया था मॉज डॉट कॉम ने ही कि हम सिर्फ बैकलिंक्स पर फोकस नहीं करते हैं Page Authority चेक करने पर, बल्कि उन्होंने अपना थोड़ा सिस्टम चेंज किया और अब वो ये देखते हैं कि जो गूगल का जो सर्प है उस पर क्या रैंकिंग आ रही है उस वेबसाइट की, इस अकॉर्डिंग भी उसकी Domain Authority और Page Authority डिसाइड होगी। यानी अगर WsCube Tech पर मान लीजिए बहुत सारे पचास साठ हजार बैकलिंक्स बने हुए हैं, जरूरी नहीं है कि वही उसकी Page Authority बढ़ाएंगे, इससे उसकी Domain Authority बन जाएगी WsCube Tech की, बल्कि वो एक्चुअली चेक करेंगे कि सब पर कितना वो रैंक कर रहा है, किन कीवर्ड्स पर रैंक कर रहे हैं, उसके अलावा ट्रैफिक कितना आ रहा है, ये सारी चीजें भी कैलकुलेट की जाएंगी। तो एक कंक्लूजन इन सारी बातों का निकलता है कि अगर आपकी वेबसाइट की Domain Authority अच्छी है, Page Authority अच्छी है, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि वो वेबसाइट वो वेब पेज रैंक करेगा। तो अब जरूर आपके माइंड में एक सवाल आया होगा कि जब Domain Authority, Page Authority जरूरी है ही नहीं इतना हमारी वेबसाइट के लिए, तो आखिर हम इसके बारे में बात क्यों कर रहे हैं? तो देखिए, इसके लिए मैं आपको सिंपल सा जवाब देना चाहूंगी कि हम अपनी वेबसाइट की Page Authority, Domain Authority पे हो सकता है फोकस ना करें, लेकिन हमें फोकस करना पड़ेगा उन वेबसाइट्स की Page Authority, Domain Authority पर जिन पर हम अपनी वेबसाइट का बैकलिंक क्रिएट करेंगे। ठीक है, दोबारा से रिपीट करती हूं, हम अपनी वेबसाइट की Domain Authority, Page Authority को बढ़ाने में नहीं लग जाएंगे, हम बल्कि चेक करेंगे उन वेबसाइट की Page Authority या Domain Authority जहां पर हमें अपनी वेबसाइट के बैकलिंक्स क्रिएट करने हैं। ओके, सो इसीलिए जब भी हम हाई क्वालिटी बैकलिंक्स की बात करते हैं तो उसमें मोस्टली, वैसे मैं ये नहीं कहती कि हंड्रेड परसेंट हम इसी चीज पर ध्यान देंगे, लेकिन काफी जो हमारा ध्यान होगा ये होगा कि अगर मुझे एक वेबसाइट को चूज करना है कि इस, इस पर मैं अपना बैकलिंक क्रिएट करूं या नहीं करूं, इस पर मैं अपनी वेबसाइट का लिंक पोस्ट करूं या नहीं करूं, तो उसके लिए मैं उसको जज कैसे करूं, तो मैं वहां पर एक स्टैंडर्ड ले सकती हूं कि हाँ भी Domain Authority इतनी होनी चाहिए, Page Authority एटलीस्ट इतनी होनी चाहिए, तभी मैं बैकलिंक बनाऊंगी इस वेबसाइट पर। तो उस चीज को कैलकुलेट करने के लिए हम Domain Authority और Page Authority का यूज करेंगे। तो I hope ये आपको आइडिया क्लियर हुआ होगा कि Page Authority, Domain Authority कितनी इंपॉर्टेंट है SEO में और कितनी यूजलेस है। ओके, सो कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रखना है, क्योंकि अभी मैं मना कर रही हूँ Page Authority, Domain Authority पे फोकस करने के लिए, लेकिन आगे जब हम लिंक बिल्डिंग करेंगे तो उस टाइम हम जब भी बैकलिंक्स क्रिएट करेंगे तो हम हर वेबसाइट का DAPA जरूर चेक करेंगे। अब चलिए कुछ वेज देख लेते हैं जिससे आप किसी भी वेबसाइट का DA और PA चेक कर सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए सिंपली हमें टाइप करना है Domain Authority चेकर मॉज। ये करने के बाद में देखिए फर्स्ट मॉज ही आ जाएगा। वैसे और भी कई सारे टूल्स हैं, क्योंकि देखिए जब मॉज ने ये निकाला ना कि Domain Authority ऐसे चेक होती है या फिर Page Authority ऐसे चेक हो सकती है, तो और भी जो कई फेमस वेबसाइट्स थी उन्होंने अपने कुछ अलग चेकर्स निकाले। जैसे मैं आपको कुछ के इंपॉर्टेंट के नाम बता देती हूँ, फिर हम वापस आ जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं ए एच आर एफ ने, आर एफ ने भी ये निकाला है, जिसमें वेबसाइट अथॉरिटी चेकर उसको बोला है, Domain Authority को वेबसाइट अथॉरिटी इन्होंने नाम दिया है। उसके अलावा आप देखेंगे तो स्मॉल SEO टूल्स में भी आपको ये मिल जाएगा। तो ऐसे कई सारी आपको वेबसाइट्स मिल जाएंगी जो आपको अलग-अलग तरीके से एक वेबसाइट की DAPA चेक करेंगे। लेकिन मैं यूज कर रही हूँ मॉज डॉट कॉम, आप भी इसका यूज कर सकते हैं, नहीं तो आपको जो अच्छा लगे। अभी हम जैसे उबर सजेस्ट पर भी देखेंगे, सेमरश पर भी देखेंगे, तो उन्होंने सबने अपना कि वेबसाइट को कुछ मार्क्स देने के लिए उन्होंने भी कुछ ऐसे आइडियाज जो हैं वो निकाले हैं। तो मॉज हम यूज कर रहे हैं, आप चाहें आपको सेमरश ठीक लगता है, आपको उबर सजेस्ट ठीक लगता है, आप दोनों में से कोई भी चूज कर सकते हैं। तो जैसे मैं मुझे यहाँ पर एक डोमेन नेम ऐड करना है, तो चलिए कोई वेबसाइट ओपन कर लेते हैं। जैसे मैं अमेज़न डॉट इन यहाँ पर टाइप करती हूँ तो ऑब्वियसली इसका काफी अच्छा इसकी Domain Authority होगी। तो मैं इसको एनालाइज यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और देखेंगे तो इसकी Domain Authority है 92। एंड अभी आप देखेंगे तो लिंकिंग रूट डोमेन्स, यानी ऐसे डोमेन्स जो कि इस वेबसाइट पर लिंक कर रहे हैं, वो है 197.6 के। एंड रैंकिंग कीवर्ड्स, मतलब कितने कीवर्ड्स पर ये रैंक कर रही है, तो करीब करीब थ्री लैक्स कीवर्ड्स पर ये रैंक कर रही है। और स्पैम स्कोर, मतलब ये स्पैम स्कोर भी बताता है और ये आपको और भी कई वेबसाइट पर मिल जाएगा कि कितने परसेंट इस पर स्पैम है, यानी हंड्रेड में से आप देख लीजिए तो ट्वेंटी एट परसेंट इस पर स्पैमिंग की गई है। अब स्पैमिंग में बहुत सारी चीजें आती हैं, लिंक स्पैमिंग आ जाएगा, कीवर्ड स्पैमिंग आ जाएगा, राइट। सो ट्वेंटी एट परसेंट यहाँ पर बताया हुआ है। ओके, तो Domain Authority नाइनटी टू आ रही है। उसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट पेजेस को देखोगे तो ये देखो Page Authority भी यहाँ पर आ रही है, जैसे सेवेंटी टू आ रही है। उसके अलावा कुछ और जो डोमेन्स हैं, जैसे मैं youtube.com की अगर बात करती हूँ तो youtube.com की 100 जो है Domain Authority है। उसके अलावा कई और यहाँ पर डोमेन्स आ रहे हैं, जैसे लिंक्डइन की आप देख लो तो 99 है, गूगल प्ले स्टोर की देख लो तो 99 है, माइक्रोसॉफ्ट की 99 है, राइट। तो यहाँ पर ये Domain Authority आ रही है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, एक एक्सटेंशन भी है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे आपके सर्व पर, मतलब ऐसे आपको एक एक वेबसाइट की डीएपीए चेक नहीं करनी पड़ेगी। तो जब भी हमें ऑफ पेज करना होता है किसी भी वेबसाइट का, तो हम ये जो एक्सटेंशन है वो उस टाइम के लिए हम पुट कर लेते हैं अपने सर्च इंजन पर। देखिएगा आप उसके बाद में क्या होगा। तो जैसे मैं जो मॉज बार है, मॉज बार इस एक्सटेंशन का नाम है जो मॉज ने ही डेवलप किया है। ये करने के बाद में मैं इसको एक्टिवेट कर देती हूँ। ऑलरेडी मेरे इंस्टॉल्ड है तो मैं इसको बार बार ओके मैनेज करके और मैं इसको एक्टिवेट कर देती हूँ। ओके, ये रहा, तो मैं इसको इनेबल कर देती हूँ। ठीक है, इनेबल करने के बाद में जैसे ही मैं यहाँ पर इसकी रिफ्रेश कर लूंगी एक बार, तो ये देखिए अब यहाँ पर जो मॉज बार है वो मेरे सर्व पर लग चुका है और इसकी PA DA जो है वो यहाँ पर आ रही है। तो ये देखिए अब मैंने लॉग इन कर लिया है, यहाँ पर कंप्लीटली फ्री है ये, तो इसकी PA और DA इन पेजेस की देखो यहाँ पर आ रही है। तो ऑफ पेज जब भी आप करेंगे तो जैसा मैंने आपको बताया कि हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा कि किसकी PA किसकी DA कितनी है, क्योंकि उसी अकॉर्डिंग हम ध्यान रख के ही बैकलिंक्स बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देखिए इस तरह से ये सबकी DA PA आ रही है। तो बिना किसी यूआरएल को एक एक को कॉपी करके आप पेस्ट करेंगे moz dot com पर और फिर चेक करेंगे, तो इससे बेटर ये देखिए एक्सटेंशन यहाँ पर आ चुका है। ठीक है, यूट्यूब का भी आ रहा है। तो ये एक्सटेंशन काफी अच्छा है, लेकिन अगेन कंफ्यूज आपको बिल्कुल नहीं होना है। अगर कोई आपको कहे कि बस अपने पेज की अथॉरिटी आप अच्छी कर लो, अपनी Domain Authority अच्छी कर लो और इसी से ही आपकी रैंकिंग बढ़ जाएगी, देखिए ऐसा नहीं होता है। अगर ऐसा होता तो हम सिर्फ और सिर्फ ऑफ पेज की बात करते और सबसे पहले मैं आपको ऑफ पेज कराती और मैं बोलती कि बाकी सारी चीजें छोड़ो, कंटेंट को छोड़ो, आप सारी चीजें छोड़ो, आप सिर्फ ऑफ पेज पर फोकस करो। अगर ऐसा होता तो मैं पक्का यही आपको बात करती। देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Page Authority को बढ़ाने के लिए Domain authority को बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बैकलिंक्स लोग बनाते हैं जो कि सही नहीं है, अल्टीमेटली वो स्पैम में आ जाता है। सो आई होप कुछ भी आपने नया इस वीडियो से सीखा होगा। बाकी Page Authority, Domain Authority और भी हम आगे वीडियोस में इसका डिस्कशन करेंगे। सो डोंट वरी, अगर आपको लग रहा है कि अभी कितनी हमारी Domain Authority होनी चाहिए, Page Authority कितना स्टैंडर्ड रख के हम बैकलिंक्स बनाएंगे, तो ये सारी बातों के लिए अलग से वीडियोस आ रही हैं। एक एक जब हम बैकलिंक्स लिंक बिल्ड करेंगे, बैकलिंक्स बनाएंगे, तब हम इसके बारे में बात करेंगे कि कैसे आप चेक करेंगे, कितना स्टैंडर्ड रखेंगे। तो आई होप इस वीडियो में आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा और आपका एक जो कंफ्यूजन था Domain Authority और Page Authority को लेकर वो दूर हुआ होगा। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और अभी ऑफ पेज चल रहा है, कंप्लीट कोर्स चल रहा है, एक भी वीडियो मिस की है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आपको playlist का लिंक मिल जाएगा, जहां पर कंप्लीट SEO कोर्स, मतलब एक एक वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखो तभी अच्छे से समझ पाओगे। एंड कोई भी क्वेरी हो, क्वेश्चन हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you so much.